May grunwald giemsa stain. Aaj ke es video में हम जानेंगे May grunwald giemsa stain क्या होता है, इसका एम क्या होता है, कौन से मेथड से परफॉर्म करते हैं, इसका प्रिंसिपल क्या होता है, इसमें कौन कौन से सॉल्यूशन का यूज़ किया जाता है, इसका प्रिंसिपल क्या होता है, प्रोसीजर क्या होता है, पूरा टॉपिक आज हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए वीडियो को लास्ट तक देखें, जिससे आपको यह स्टैन अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, तो वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। This is one of the common romanowsky stain of cytology. क्या होता है, यह एक कॉमन romanowsky stain होता है। कौन से डिपार्टमेंट का? साइटोलॉजी। ठीक है, साइटोलॉजी डिपार्टमेंट का most common romanowsky stain होता है। It is useful for staining of cell morphology, air dry smear. क्या होता है, यह यूजफुल होता है किसके लिए? Staining for cell morphology, cell के मॉर्फोलॉजी के लिए। ठीक है, और ड्राइड स्मेयर और सूखे हुए स्मेयर के लिए यह यूजफुल होता है। It is superior to paper colour to study of cytoplasm, granules and valves, basement membrane material ETC. ठीक है, ये क्या होता है, पेपर कलर का स्टडी करने में, जैसे क्या हुआ, जैसे साइटोप्लाज्म हो गया, ग्रेन्यूल्स हो गया, वॉल्व्स हो गए, बेसमेंट मेम्ब्रेन हो गया, इन सभी मटेरियल को क्या करता है, स्टडी करने के लिए क्या होता है, यूजफुल होता है। ठीक है, सबसे अच्छा होता है कौन सा स्टैन, May grunwald giemsa सबसे अच्छा स्टैन माना जाता है। ठीक है, अब हम इसका स्टैन देखते हैं। To perform MGG stain क्या होता है, इसमें हम क्या करेंगे, MGG यानी May grunwald giemsa stain perform करेंगे। मेथड कौन सा है, May grunwald giemsa method है। रेजेंट का कंपोजिशन देखिए, सबसे पहले देखते हैं May grunwald सॉल्यूशन का क्या देखेंगे, इसका हम कंपोजिशन देखेंगे। तो सबसे पहले मे ग्राउ ये कितना ये होता है, प्रेजेंट होता है। Then क्या होता है, मेथेनॉल होता है, और May grunwald eosin and methylene blue zero point two percent होता है, किसमें, May grunwald सॉल्यूशन में। अब नेक्स्ट देखिए जिम्सा सॉल्यूशन। जिम्सा सॉल्यूशन में मेथेनॉल होता है, ग्लिसरॉल होता है, Giemsa eosin and methanol blue zero point six percent होता है। और नेक्स्ट है फॉस्फेट बफर होता है, फॉस्फेट बफर। ठीक है, अब देखते हैं प्रिपरेशन ऑफ वर्किंग सॉल्यूशन कौन कौन सा कैसे प्रिपेयर करते हैं। देखिए preparation of working solution, working solution को हम कैसे प्रिपेयर करेंगे। बफर्ड वाटर, सबसे पहले क्या करेंगे, बफर्ड वाटर लेंगे। देखिए phosphate buffer plus distil water, क्या करेंगे, फॉस्फेट बफर लेंगे और डिस्टिल वाटर लेंगे। कितना लेंगे, तीस एम एल फॉस्फेट बफर लेंगे और पाँच सौ सत्तर एम एल क्या लेंगे, डिस्टिल वाटर लेंगे। क्या बनाएंगे, बफर्ड वाटर बनाएंगे। ठीक है, then M G G working solution, M G G working solution लेंगे यानी May grunwald giemsa working solution लेंगे। कितना लेंगे, पाँच सौ साठ एम एल लेंगे और दो सौ चालीस एम एल बफर सॉल्यूशन उसमें मिक्स करेंगे। Then फिर क्या करेंगे, जिम्सा वर्किंग सॉल्यूशन लेंगे। जिम्सा वर्किंग सॉल्यूशन कितना लेंगे, एट्टी फोर एम एल लेंगे और five one six M L क्या लेंगे, बफर्ड वाटर लेंगे, ये वाला जो हमने बनाया है, ठीक है। वो लेने के बाद मिक्स करेंगे, फिर हम परफॉर्म करेंगे। अब इसका देखिए प्रिंसिपल, ये कौन से प्रिंसिपल पर वर्क करता है। MGG stain में एसिडिक एंड बेसिक दोनों डाई प्रेजेंट होती है। कौन कौन सी डाई प्रेजेंट होती है? तो एसिडिक और बेसिक दोनों डाई प्रेजेंट होती है। एसिडिक डाई किसको स्टैन करेगी? एसिडिक डाई बेसिक नेचर वाले सेल को स्टैन करता है and basic dye acidic nature वाले सेल को स्टैन करता है। जो एसिड होगा वो बेस बेसिक को स्टैन करेगा, जो बेसिक होगा वो एसिड को एसिडिक को स्टैन करेगा। सिंपल सी बात है। अब इसका हम प्रोसीजर देखते हैं। Fix the fixed the air dry smear for methanol for ten to twenty minute. क्या करेंगे, सबसे पहले हम एयर ड्राई स्मीयर को मेथेनॉल से फिक्स्ड करेंगे। कितने मिनट के लिए? दस से बीस मिनट के लिए फिक्स्ड करेंगे। फिक्स्ड करने के बाद stain with M G G stain in पाँच मिनट। पाँच मिनट के लिए May grunwald giemsa stain से पाँच मिनट के लिए स्टैन करते हैं। स्टैन करने के बाद क्या करेंगे, stain with Giemsa working solution for twelve minute. फिर क्या करेंगे, जिम्सा वर्किंग सॉल्यूशन से क्या करेंगे, स्टैन करेंगे कितने मिनट के लिए, बारह मिनट के लिए। देन उसके बाद क्या करेंगे, wash with clear buffered water for two to five minute. वो किससे क्या करेंगे, wash with clear buffered water for two to five minute. Clear buffer water से दो से पाँच मिनट के लिए वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद क्या करेंगे, वॉश करने के बाद dry the smear slide at room temperature. क्या करेंगे, स्मीयर स्लाइड को क्या करेंगे, रूम टेम्परेचर में ड्राई करेंगे। ड्राई करने के बाद माउंट विथ डीपीएक्स। क्या करेंगे, माउंट करेंगे किससे, डीपीएक्स से। डीपीएक्स क्या होता है इसके पहले वीडियो में मैंने बताया है, अगर आपको नहीं पता तो उसको जाके देखिए और मेरे को कमेंट कीजिए कि डीपीएक्स क्या होता है, ठीक है। देन रिजल्ट क्या मिलेगा हमको, methanol blue basic dye stain acidic cell. क्या करेगा, मेथेनॉल ब्लू जो है वो बेसिक डाई होता है, वो एसिड को क्या, एसिडिक सेल को स्टैन करेगा। इोसिन जो होता है वो एसिडिक डाई होता है, वो बेसिक सेल को स्टैन करेगा। तो May grunwald giemsa stain आज के वीडियो में हमने देखा। तो वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट जरूर करें, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें जिससे उनको भी यह टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाए। Thank you.